SINKU और हितेश की सच्ची दोस्ती की कहानी एक आदर्श दोस्ती का उदाहरण है। यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची दोस्ती केवल साथ बिताए गए समय या साझा किए गए अनुभवों से कहीं अधिक होती है। SINKU और हितेश का परिचय स्कूल के दिनों में हुआ था। दोनों ही अपनी अपनी कक्षा में काफी अव्वल थे, लेकिन उनकी दोस्ती की शुरुआत तब हुई जब दोनों ने एक ही प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया। पहले दिन से ही उनकी विचारधारा और कार्यशैली में एक अनोखा सामंजस्य था। SINKU, जो कि एक उत्साही और क्रियाशील विद्यार्थी था, और हितेश, जो कि शांत और गहरी सोच वाला था, ने मिलकर अपने प्रोजेक्ट को शानदार बना दिया। इस परियोजना ने उनकी दोस्ती की नींव रखी और दोनों ने महसूस किया कि उनके बीच एक अनकही समझ और आदान प्रदान है। समय के साथ SINKU और हितेश की दोस्ती ने गहरी जड़ें जमा लीं। दोनों ने कई महत्वपूर्ण क्षण एक साथ बिताए, चाहे वह स्कूल की वार्षिक सभा हो, खेलकूद की प्रतियोगिताएं हों या छुट्टियों में छुट्टियों का आनंद लेना हो। वे एक दूसरे के सुख दुख में हमेशा साथ खड़े रहते थे। जब SINKU को अपने परिवार के किसी सदस्य की गंभीर बीमारी का पता चला, तो हितेश ने उसे मानसिक और भावनात्मक सहारा प्रदान किया। हितेश ने बिना किसी अपेक्षा के दिन रात SINKU के परिवार की मदद की और इस मुश्किल घड़ी में उसके साथ खड़ा रहा। इसी प्रकार जब हितेश की पढ़ाई में समस्या आई, तो SINKU ने उसे हर संभव सहायता दी। उसने अपने समय और ऊर्जा का उपयोग करते हुए हितेश को कठिन विषयों में मदद की। उसकी यह सहायता न केवल अकादमिक सहायता थी, बल्कि हितेश को यह भी एहसास दिलाया कि सच्ची दोस्ती में एक दूसरे की प्रगति की चिंता होती है। उनकी दोस्ती की सबसे खास बात यह थी कि दोनों ने एक दूसरे की खूबियों और कमियों को स्वीकार किया। जब भी कोई मतभेद होता, वे उसे शांतिपूर्वक और समझदारी से सुलझाते। उनकी बातचीत में ईमानदारी और विश्वास था, जो उनकी दोस्ती को और भी मजबूत बनाता था। SINKU और हितेश की दोस्ती ने यह साबित किया कि सच्ची दोस्ती में न केवल साथ बिताए गए पल मायने रखते हैं, बल्कि एक दूसरे के प्रति सम्मान, विश्वास और सहायता भी महत्वपूर्ण है। उन्होंने यह भी सिखाया कि दोस्ती में केवल अच्छे समय का ही नहीं, बल्कि बुरे समय का भी साथ देना महत्वपूर्ण है। इस तरह SINKU और हितेश की सच्ची दोस्ती एक मिसाल है कि दोस्ती कैसे जीवन को और भी संपूर्ण और सार्थक बना सकती है। उनके रिश्ते में आपसी समझ, सम्मान और सहयोग की भावना ने उन्हें जीवन के हर पल में एक दूसरे का सहारा बनाया। यह कहानी हमें याद दिलाती है कि सच्चे दोस्त वही होते हैं जो हमें न केवल अच्छे समय में, बल्कि मुश्किल समय में भी मजबूत बनाए रखते हैं।